दली छात्र रोहित के आत्मात्या के मुद्वार को राज़त सभा में जम कर हंगामा हुआ बसपा सुप्रेमो मायवाती और केंदरिय मानव संसाधन विकास मंत्री इसमर्तिय नानी के बीच इस मुद्वे को लेकर तीखी नोग जोग भी हुई दरसल जवाहलाल नहरू विस्विक ड्याले और हैदराबाद विस्विक ड्याले के मुद्वे पर चर्चा को लेकर राज़त सभा में तमाम दल तयार हो गए थे लेकिन बसपा रोहित के मुद्वे पर अलग से चर्चा चाहती थी लेकिन सभापती ने अलग से नोटीस मिले बिना चर्चा कराने से इंकार कर दिया जिससे नाराग मायवती ने कहा कि वो राजित सभा को नहीं चलने देंगी इस बीच बसपा सांसद दलिच सरकार नहीं चलेगी और जिम्मेदार मंतरी स्तीफाते के नारे लगाने लगे मायवती ने रोईत का मुद्दा उठाते वे सरकार से जवाब की मांग की उन्होंने इस मुद्दे से कथित रूप से जुड़े केंदरीय मंतरियों के स्तीफे विश्विद्याले के कुलपती को हटाने और घटना की चार्ज के लिए गठित समीती में दलिच सदस्य को शामिल किये जाने पर सरकार से जवाब की मांग की इस मुद्दी इरानी ने जवाब में कहा कि कमीटी में एक दलिच सदस्य शामिल है मायवती उन्हें नजर अंदाज क्यों कर रही है दोनों के 20 तीखी बहस हुई और इस मुद्दी इरानी ने यहां तक कह डाला कि मायवती चर्चा होने दे और उनका जवाब सुने अगर वो उनके जवाब से संतुष्ट नहीं होती हैं तो वो अपना सर कटाने को भी तैयार है हंगामा बढ़ा तो वित मंतरी अरुन जेटली ने मायवती को संबोधित करते वेगा बहन जी आपको सरकार का जवाब भी सुनना चाहिए आपके सारे सवालों और चिंताओं पर गोर किया जाएगा बहस के दोरान बस्पा नेताओं ने केंद्री मंतरी स्मर्ती रानी पर सदन को गुमरा करने का आरोप लगाया तो वहीं खुद मायवती ने दलीतों के मुद्दे पर प्रधाल मंतरी नेरेंद्र मोदी पर भी तीखा निशाना साथा नेपाल में बुधवार को लापता हुए तारा एरलाइन्स के विमान का मलबा मिल गया है वहीं नेपाल आर्मी ने भी विमान के दुरगटना गरश्थ होने की पुष्टी कर दी है विमान में तीन क्रू मेंबर और दो बच्चों समेट कुल 23 लोग सवार थे विमान में दो विदेशी नागरीक कुएत के अलरसीद एहमद चिनिया नागरीक माकसु इंग भी सवार थे तारा एर के विमान 9N A.H.H. ने सुबह करीब 7 बचकर 50 मिनट पर पोखरा एरपोर्ट से जोम सोम के लिए उडान भरी थी विमान एक घंटे तक कंट्रोल रूम के संपर्क में था लेकिन हिमाले की पहाड़ेों के पास अचानक उसका संपर्क तूट गया दुरगटना के पीछे खराब मौसम को वजह बताया जा रहा है हादिक के मताबिक सुबह 8 बचकर 50 मिनट के बाद विमान संपर्क से बाहा था बताया जा रहा है कि विमान को कैप्टन रोशन मांदर और को पाइलट डी नेमकुल उडा रहे थे विमान के एरहोश्टेस रमा रवल थी वही विमान दुरगटना की सुचना भारत दोरे पाए नेपाल के परधान मंतरी केपी सर्मा ओली को भी दी गई है जेनियो इस्टुडन यूनियन के अध़च कनहिया कुमार की जमानत याचका पर दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई 29 फरवरी तक के लिए टल गई है कनहिया कुमार को जमानत ना दी जाए कनहिया कुमार की जमानत याचका के पहले दिल्ली पुलिस ने अपकी स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल कर दी है दिल्ली पुलिस ने अपकी स्टेटस रिपोर्ट में कहा है कि जे एनियू में उस नौ परवरी के दिन देश विरोधी नारे लगे थे और कनया कुमार इन नारों में शामिल था इस मामले में दिल्ली पुलिस ने कहा कि अभी उमर खालिद और अनिर्मान को हिरास्त में लिया गया है सीधे तोर पर दोनों के साथ कनया कुमार का कनफरंट कराना है इसलिए कनया कुमार को अभी जमानत नहीं दी जानी चाहिए अधालत ने सुनवाई के दौरान साथ तोर पर कहा कि उमर खालिद और अनिर्मान को एक खरोस ककना आए ये दिल्ली पुलिस सुनिश्चित करें साथ ही दिल्ली हाई कोट ने ये भी कहा है कि दोनों की जो पेशी है वो पूरी तरह से गुत रखी जाएगी उसमें कुछ चुनिंदा वकील और दिल्ली पुलिस के अधिकारी होंगे मीडिया के प्रवेश पर भी रोकोगा फिलाल दिल्ली हाई कोट ने कहा चुकी दिल्ली पुलिस कनफरंट कराना चाहती है तीनों को आपस में इसलिए जमानत नहीं दी जाती और आगे अगर दिल्ली पुलिस जमानत लेती है तो 29 फरवरी के बाद ही हम इस पर सुनवाई करेंगे प्रेश द्रो के मामले में कनफरंट को 12 फरवरी को दिल्ली पुलिस ने ग्रफिया था और इसी मामले में आरोपी करार दिये गए उमर खालिद और अनिर्बान ने मंगलवार की रात को पुलिस के सामने सरंडर किया है कल रहित वेमला के नम पर जनतर मंतर पर प्रदर्शन किया गया और आज का नहीं या और उमर खालिद के खिलाव कल का प्रदर्शन वां बलो का था और आज बीजेपी समर्तिन एवीवीपी ने कड़ी से कड़ी कारवाहिम की मांग करते हुए जीनु के वामपंती चात्रों के खिलाव परदर्शन किया बीजेपी समर्थी ने वीवीपी के मार्च की शुरुआत रामनी और मैदान से हुई और जनतर मंतर पर जर पर जाकर ये मार्च खत्म हुआ मार्च करने वाले चात्र डियू के अलावा जीनु और कई केंद्रे विशिव द्यालों से यहां पहुचे हैं यहां पर दिशिंकारियों की मांग है कि उमर खालिद हो या करा कानून को खड़ी से खड़ी कारवाही देश द्रों के सब यारोपियों पर करनी चाहिए हाई कोर्ट ने कनईया को जमानत नहीं दी उमर खाले और उसके साथी ने समर्पन कर दिया इसके बावजूद एवीवीपी चात्र यूनियन की मांग है कि कारवाही और जादा कड़ी होनी चाहिए बज़र सेशन के दूसरे दिन रोहित बेमुला मामले में राजसरा में आज जम कर हंगामा हुआ ब्यस्पी और लेफ्ट के कई सांसदों ने सरकार के बिरोध में नारे बाजी की जिसके चलते राजसभा को कई बार अस्तवीत करना पड़ा हCU में हुए रोहित बेमुला खुदकुसी मामले पर बुद्वार को सांसद में चम कर हंगामा हुआ लेफ्ट, जेडियू और ब्यस्पी सांसदों ने वेल में आकर बीजेपी, आरेसेस, मुर्दाबाद, नरिंद्र मोदी मुर्दाबाद और नरिंद्र मोदी इस्तिपादों के नारे लगा है इसके बाद राजसभा की कारवाई को 10 मिनट के लिए अस्तिप कर दिया गया इसके बाद जब कारवाई सुरू हुई तो HRD मिनिस्टर इस्मिर्टी इरानी ने कहा कि ब्यस्पी तथा अन्यदल रोहित वेमुला की हत्या मामले को राजनितिक हत्यार की तरह इस्तिमाल कर रहे है इसमिर्टी के ऐसा कहने के बाद जब नारेबाजी और तेज हुई तो संसत की कारवाई को दोपर 12 बजे तक के लिए अस्तिप कर दिया गया इसके बाद तो सिलसिला ही निकल गया सदन की कारवाही के दोरान बियस्ति सुप्रीमो मायावती ने कहा कि सरकार उनके सवालों का जवाब दे इस पर भादवा की ओर से मुकतार अब्बास नकवी ने कहा कि हम चाहते हैं कि इस मुद्दे पर चर्चा हो उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि बहास हो लेकिन बियस्पी की ओर से नारिजबाजी चारी रही संसद्य कार्यमंत्री एम बंकया नाइडू ने कहा कि सरकार हर मुद्दे पर चर्चा को राजी है लोक सभा में कांग्रेस के नेता मलीकारजुन खडगे ने कहा कि हम देश के अहम मुद्दो पर चर्चा चाहते हैं पूरवजों को सम्मान देने की बात कहीं वहीं दलित समाज पर जम कर डोरे भी डालें यहिने हम फिर वच्यम ने कहा कि बीजे पी पूरवजों का सम्मान करने वाली पारटी है अमिशा ने बहराई जिले के मंद से कॉंग्रिस के राहूल गांदी और सोनिय गांदी दोनों पर जमकर निसाना साधा जेनियू पिरकर पर उने सफाई देने की बात की अमिशा ने का कि BJP भारत में उन्माद और भारत बिरुदी नारे बरदास्त नहीं करेगी इस दोरान हमिशा ने कहा कि अगर आपके इन सरकार की योजनाओं को रोकोगे कि प्रदेश में BJP की सरकार बनेगी वैसे भी यूपी की जनता सपा और बसपा से उल्प चुकी है से परशान स्रावस्ती से आई एक महिला ने लखनो के बिदान सबा के सामने मिट्टी का तेल डाल का खुदकुशी करने का प्रयास किया लखनो उभीदानसरा के सामने स्रावस्थी से आई महिला सरोज ने अपने पूरे परिवार के साथ मिट्टी का तेल छड़क कर आतमदा का प्रियास किया गत्मासल पर मौजूद महिला पुलिस कर्मियों ने महिला को बमुश्किल आतमदा के प्रियास से रोक लिया महिला के साथ उसके चे मासूम बच्चे भी मौजूद थे जिन पर भी महिला ने तेज रख दिया था पिरित महिला का आरोप है कि सरावस्ती इस्तित उसकी जमीन पर कुछ दबंगों ने कुलिस वालों के साथ मिल करकपजा कर लिया है कोट के दखल के बावजूद आरोपियों पर अब तक कोई कारवाई नहीं हुई लिहाजा हुष्ट ने अगदा का फैसला किया है हलाकि पिरित महिला की माने तो दबंग लोगों ने इससे पहले भी उनके परिवार को एक्सिजेंट करवा चुका है और कुछ दिन पहले दबंगों दोरा पिरित महिला की चत लूटने का भी प्रियास किया गया था इन सबसे भी दबंग लोगों कारजी नहीं बरा तो दो दिन पहले दबंगों ने उसके घर पर जबरन कबजा कर लिया और उसके साथ जम कर मार फिटाई की इतना ही नहीं पिरित महिला ने एलान कर दिया है कि अगर पुलिस अधिकारियों दोरा कारवाई नहीं हुई आरोपियों पर तो आगे भी वो आतना गरेगी मुख्यमंद्री की तमाम हिदायतों के बावजूद उत्तरप्रदेश पुलिस सुधरती नजर नहीं आ रही है ताजा मामला राजधानी लखनओ के गाजीपूर इलाके का है जहां डियाईजी लखनओ ने एक बुजर्ग को जोरदार थप पर जड़ दिया यूपी की राजधानी लखनओ तहजीप के लिए पूरी दुनिया में मशूर है लेकिन यहां की पुलिस ही इसे बदनाम करने में जुटी है मामला गाजीपूर थाना शेत्र का है दरसल मंगलवार शाम करीब 8 बजे डियाईजी देवेंद्र कुमार चौधरी गाजीपूर थाने के आमरपाली मार्केट के पास जाम में फस गए जाम देखकर डियाईजी गाडी से उत्रे और सीओ गाजीपूर सहित थाने की पुलिस को मौके पर तलब किया मौके पर पहुँची पुलिस जाम खुलवाने में जुट गई पुलिस जब अतिक्रमन हटाने लगी उसी दोरान वहां दुकान लगाए एक बुजर्ग प्लास्टिक प्यापारी को डियाईजी ने थप पर जड़ दिया आमरपाली मार्केट के पास बुजर्ग केपी तिवारी अपनी प्लास्टिक के आइटिम्स की दुकान लगाते हैं मंगलवार की घटना के बाद से वो इतना खौफ में हैं कि वो इस बाद से ही इंकार कर रहे हैं कि उन्हें किसी ने मारा है जबकि वीडियो में पुलिस के आला अधिकारी बरबरता करते साफ दिखाई दे रहे हैं ये ऐसा पहला मामला नहीं है जब राजधानी का कोई बुजर्ग राजधानी की पुलिस के गुस्से का शिकार हुआ हो इससे पहले भी सितंबर 2015 में बुजर्ग टाइपिस्ट कृष्ण कुमार पुलिस के गुस्से का शिकार हो चुके हैं और इस मामले पर तुरंद कारवाई करते हुए मुख्यमंत्री ने आरोपी दरोगा को ततकाल सस्पेंड भी कर दिया था लखनव पुलिस की मुसीबतें और बढ़ गई हैं जहां डीजीपी आवास और मुख्यमंत्री आवास के बीचों बीच मिले उन्नती के बलातकार और हत्या की गुत्थी अभी पुलिस नहीं सुलजा पाई थी वहीं मुख्यमंत्री आवास के पास एक मुख्यमंत्री आवास के पास एक मुख्यमंत्री आवास के पास ही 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 एक मुख्यमंत पूरी तरह से मामले को सुल्जा भी नहीं पाई है वहीं अब इस मजदूर के आत्मत्या के मामले में देखना होगा पुलिस कब तक सुराग तलाश पाती है सुरेश प्रभू के रेल बजट से उत्राखन को भी बड़ी उम्मीदे हैं उत्राखन की यूँ तो तमाम बड़ी मांगे वरसों से धूल फाक रही है लेकिन एक स्यास अच्चाई ये भी है कि अंग्रेज जहां रेल छोड गए थे आज भी आजाद हिंदुस्तान में ट्रेन वहीं की वहीं खड़ी है तो सवाल ये है कि क्या बजट से कुछ मिलेगा या फिर निरासा ही हाथ लगेगी केंडरी की नरेंज मोदी सरकार अपना दूसरा रेल बजट पेश करने जा रही है उत्राखन में प्रमुख मांगों पर नजर डालें तो टनकपूर बागेश्वर रेल की मांग देहरादून से विकास नगर होते हुए कालसी तक ट्रेन की मांग सहरादूर से देहरादून तक डारेक्ट ट्रेन की मांग और चारो धमों को ट्रेन से जोड़ने की योजना पर आज भी जनता सरकार की ओर ताक रही है जबकि योजना आगे नहीं बड़ी इसके साथ साथ देहरादून से लेकर हरी द्वार तक डवल ट्रैक की मांग वर्सों से चली आ रही है लेकिन तमाम तक्नीकी कारणों के कारण यह मामला अटका हुआ है और प्लेटफॉर्म की लंबाई बढ़ाय जाने का भी मसला अटका है ताकि बड़ी ट्रेने आये और अधिक सधिक संख्या में लोग सफर कर सकें साधी रेल्वे को भी रेवन्यू का फायदा हो रेल्वे को चाहिए कि प्रॉफिट के साथ ही वो इस तरीके की योजना बनाए जिससे कि उसको फायदा हो और जनता को भी लाब मिले यात्री चाहते हैं कि अधिक किराया न बढ़े और सुइधाओं में इजाफा हो वाई फाय जैसी सुइधाओं भी जल्द मिले उत्राखंद में रेल्वे परेटन और तीर्थाटन के साथ सामरिक द्रश्ट से भी बहत मात्मूर है क्योंकि उत्राखंद के इंटरनेस्टल बाउडर पर चाइना है और चाइना उत्राखंद और देश की सीमा से महच 15 किलो मीटर अपनी रेल्वे लाइन नेटवर्क आपरेट करता है जबकि उत्राखंड या देश की रेलवे नेटवर्क लाइन इससे 150 किलो मीटर पीछे है पोस्तमाटम के लिए भेज़ दिये हैं घटा के बाद से मुरादनगर एलाके में तनाव फैल गया है वहाँ भारी तादाद में पुलिस फोर्ज तैनाद कर दी गई है जबकि ग्रामिड एलाकों में पुलिस पेट्रोलिंग बढ़ा दी गई है बताया जा रहा है कि मुरादनगर के मुहला विया पारियान में रहने वाले वसीम का भिकनपुर में डेरी संचालक विजे पर कुछ कर्ज बाकी था कल रात विजे ने फोन करके वसीम को पैसा लेने बुलाया तो वसीम अपने दोस्त नाईम के साथ डेरी पर पहुँच गया वहाँ दोनों पक्षों में विवाद हो गया जिसके बाद विजय और उसके कुछ दोस्तों ने मिलकर वसी और नईम की गोली मारकर हत्या कर दी हत्या के बाद दोनों के शबों को डेरी में ही चिपा दिया गया देर रात जब घरवालों ने उन्हें तलाशना शुरू किया तो वो डेरी तक पहुंचे उसके बाद जब शक हुआ घरवालों को तो घरवालों ने मामले की सूचना पुलिस को दी और जब पुलिस डेरी पहुंची तो इस हत्याकान का फुलासा हो सका बरहाल खुलिस ने इस मौमले में पाच लोगों को गिरफतार कर लिया है बाद भी सरकार उनकी मांगो पर कोई ध्यान नहीं दे रही वन छेतरा दिकारी संग, सायक वन करमचारी संग वन लक्षक संग से जुड़े करमचारी सडको पर उतर कर आंदोलन कर नजबूर है महासंग के मुख्य संयोजक राम सिंग बिष्ट का कहना है कि करमचारी लगातार सरकार से अपनी मांगो को लेकर वारता कर रहे हैं लेकिन सरकार की तरफ से कोई भी सकर आत्पक पहल होती नज़र नहीं आ रही जिसके बाद करमचारी रेली निकालने को मजबूर हुए है वहीं अगर अभी भी सरकार नहीं जाकती है तो आने वाले समें में आप मजबूर किया जाएगा में सियासात और तेज हो गई है। 2017 के मद्ये नजर कॉंग्रेस के खिलाव सबसे धारदार हतियार के रूप में देख रही है। अगातार इजाफा हो रहा है राजधानी देरादून में दो और नए मरीजों में स्वाइन फ्लू की पुष्टी हुई है जब कि दो की मौत हो चुकी है हलाकि विबाग ने अलर्ट जारी कर दिया और आदेश दियें कि सभी को आईसोलेशन वाट बना ले जाए नहीं तो सभी पर कारवाई भी की जाएगी गर्मी का असर बढ़ने के साथ ही स्वाइन फू के संक्रमन भी बढ़ता जा रहा है राज्जे में दो नए मरीज और पुस्टी हुई है अब राजदानी देरादून में स्वाइन फ्लू के मरीजों की संक्या 11 हो चुकी है जबकि राज़े में इनकी संक्या 1.5 दरजन से जादा हो चुकी है एक व्यक्ति की देरादून में और एक व्यक्ति की हल्दवाली में मौत हो चुकी है स्वाइन फ्लू के दो नए मामले सामने आने के बात सही विवाग में हड़कम मचा हुआ है दिसम्मर महा से अब तक स्वाइन फ्लू के 10-10 मामले सामने आ चुके हैं सभी प्राइवेट अस्पतालों को भी आईसोलेशन वाड बनाने के निर्देश दिये गए है स्वास्ते विवाग के अधिकारियों के अनुसर और स्वाइन फ्लू के मामले सामने आ रहा है जिसको लेकर विवाग गंबीरता से कारवाई कर रहा है स्वाइन फ्लू के मरीजों की संक्या में लगातार इजाफा हो रहा है सीमो देरदून ने बताया कि दो नए मामले और स्वाइन फ्लू के सामने आए हैं इसके साथ ही सभी प्राइवेट अस्पतालों को भी निर्देश दिये गए हैं कि वो आईसोलेशन वाड बनाएं अनिता उन पर भी कारवाई की जाएगी जिला मुखेले से रूर्की के लिए निकले दो दरोगाओं का तीन दिन के बाद भी पता रचलने से पुलिस बैंग में हरकब मचा हुआ है वहीं दरोगाओं की वार्लेस सेट और मॉबाइल पर भी जानकरी ले गई गई लेकि कोई लोकेशन अभी भी पुलिस के हाथ नहीं लग पाई है दरसल रूर्की सिविल लाइन कोटवाली में इन दिनों दरोगाओं की भारी करनी है जिससे वार्दातों के खुलासों के अलावा रूटीन के होने वाले कामों में भी भारी दिक्कत आ रही थी हर दुआर सेट दिल अबुदरी करिशन राज एसमें तीन दिन पहले पुलिस लाइन में तेनार दरोगा राजकुमार और अबुदर को सिविल लाइन कोतवाली में भेजने के निद्धे ही थे उसी रात दोदों की लवानगी भी रूटी कोतवाली के लिए कर दी गई थी इसकी सूचना बाकायदा कोतवाली पुलिस को भी दी गई थी लेकिन तीन दिन बीच जाने के बाद भी दरोगा रूटी नहीं पहुचे और नहीं उनकी कोई लोकेशन अभी तक हाथ लगभाई है जिससे पुलिस मैकमे में हरकम मचा हुआ है जोनोगों दरोगा कहा ले कैसे गई पुलिस अधिकारी अभी इस बात का पता लगाने में जूटे हुए है CWR.CM4YCM4E के बैनर तले हो रहा है जिसके प्रदेश सहियोजग मुख्यमंतरी के उधियों के उड़क छलाकार नणजी दरावत है पहले से बीजेपी के अवयद वसूली के आरोग जेल रही कॉंग्रेस सरकार अब खुद अपनों के निसाने व्याती दिखाई दे रही है दरसल लंबे समय से अंतराश्टी स्टेडियम के निर्मान में लगी बित्तमंत्री डॉक्टर इंद्रा हिर्देश को स्टेडियम में हो रहे खली के रेसलिंग सो से नदर अंजाज करने के बाद इंद्रा समर्थक आक्रोशित हो गए है PCC चीफ किसोर उपाध्याई के इंद्रा हिर्देश के आवास पर पहुंचते ही कॉंग्रेसी कारिकरता और एनुश्याई कारिकरताओं ने संगठन के मुख्या के सामने CMR इसराबत और रंजी द्रावत के खिलाब जम कर नारेबाजी की और खली सो के आयोजन से इंद्रा ह किसोर उपाध्याई ने कहा कि युवाओं की उत्तेजना सोभाईग है लेकिन उन्होंने किसी प्रकार के कोई नारे नहीं लगाए हाला कि किसोर ने इस अंतरकला को आम बात कही है हल्दवानी के अंतराष्टी स्टेडियम में प्रख्यात रेसलर खली के सो होने से पहले ही कॉंग्रेस में अंतरकला खुल कर सामने आ गई है सो से पहले इंद्रा हर्देश के समर्थकू ने मुख्यमंती हरीस रावत के अद्देगिक सलाकार रर्जी द्रावत के खिलाब जम करना रवाजी की है कानपूर में समौर भी अब अरच्छा की मांग करने लगे हैं जिसके चलते हुए कानपूर में अरच्छा को लेकर के समौर ने अरधनन्गों करके परदसन किया कानपुर के परेड 14 है कि सिच्छक पार्क में विवारी नेता ग्यानेस मिशा के नित्यत में लोगों ने अर्धनिक प्रदर्शन किया अरदनिक प्रदेंशन कर रहे विवपारी नेता ग्यानेस मिशा कर कहना है कि अरच्छन की आग जो बहुत है देश का सोर समाद भी उसमें सामीले देश के गरीब सोरों को उच्छा और सरकारी नौकरी में अरच्छन दिया जाए आजादी के बास से लगाता सोर समाद की उपि झाल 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 झाल